नमस्कार, Jharkhand Samachar में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं Aaj Ki taja मुख्य खबरों को। रांची यूनिवर्सिटी के नए कैंपस को लेकर अधिकारियों संग सीएम हेमंत सोरेन ने की मीटिंग। आप सबको बता दूं कि सीएम हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को झारखंड मंत्रालय में रांची विश्वविद्यालय के प्रस्तावित नए कैंपस को लेकर अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। मौके पर उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री के समक्ष राजधानी रांची के चेरी में सतासी एकड़ जमीन पर बनने वाले रांची विश्वविद्यालय के नए कैंपस के मास्टर प्लान का प्रेजेंटेशन रखा। मुख्यमंत्री ने पूरे मास्टर प्लान की विस्तृत जानकारी ली और कई आवश्यक सुझाव तथा दिशा निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा कि रांची विश्वविद्यालय का नया कैंपस को इस तरह विकसित किया जाए कि इसकी अलग पहचान बन सके। सीएम हेमंत सोरेन से मिले ट्रिपल IT के डायरेक्टर डॉक्टर विष्णु प्रिय। आप सबको बता दूं कि सीएम हेमंत सोरेन से शुक्रवार को झारखंड मंत्रालय में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान रांची के निदेशक डॉक्टर विष्णु प्रिय ने मुलाकात की। मुख्यमंत्री से यह उनकी शिष्टाचार भेंट थी। इसके अलावा मुख्यमंत्री से रांची विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर अजित कुमार सिन्हा ने मुलाकात की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री को उन्होंने रांची विश्वविद्यालय के भूगोल विभाग की ओर से 4 और 5 नवंबर को आयोजित होने वाले 24वें वार्षिक सम्मेलन एवं राष्ट्रीय सेमिनार में बतौर मुख्य अतिथि सम्मिलित होने के लिए सदर आमंत्रित भी किया। जे सोवा मेला में गोड्डा का यह स्टॉल बना आकर्षण का केंद्र, जानिए इनकी क्या है खासियत। Jharkhand IAS officers boys association की तरफ से रांची के मोरहाबादी मैदान में 2 से 6 नवंबर तक दिवाली मेले का आयोजन किया गया है। मेले में 200 से ज्यादा स्टॉल हैं, जिसमें हस्तशिल्प के साथ की अन्य तरह के स्टॉल भी हैं। लेकिन अदानी फाउंडेशन द्वारा लगाया गया ज्ञानोदय गोड्डा के मॉडल का स्टॉल मेले में आए लोगों के लिए विशेष आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। स्टॉल में बने मॉडल के माध्यम से अदानी पावर द्वारा गोड्डा में किए जा रहे सीएसआर कार्यों के तहत चलाए जा रहे ज्ञानोदय कार्यक्रम को प्रदर्शित किया गया है। जिला प्रशासन के दिशा निर्देश पर गोड्डा के 324 सरकारी स्कूलों में ज्ञानोदय कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके चलते सुदूर ग्रामीण इलाकों के 60,000 से अधिक बच्चों को ई लर्निंग के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का लाभ मिल रहा है। स्टॉल में लगे डिस्प्ले के माध्यम से अदानी फाउंडेशन के द्वारा गोड्डा जिले में शिक्षा, स्वास्थ्य, कौशल विकास और रोजगार के क्षेत्र में लगातार किए जा रहे कामों को भी दिखाया जा रहा है। स्टॉल में आए लोग अदानी फाउंडेशन के प्रयासों की सराहना करते दिखे हैं। झारखंड की पूरी विधि व्यवस्था हो चुकी है ध्वस्त, भाजपा प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा। आप सबको बता दूं कि रांची प्रदेश बीजेपी के प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने शुक्रवार को कहा कि ऐसा प्रतीत होता है कि झारखंड की पूरी विधि व्यवस्था ध्वस्त हो गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में नक्सलियों का तांडव मचा हुआ है और शहरी क्षेत्र में संगठित अपराध सर चढ़कर बोल रहा है। प्रतुल ने कहा कि जिस सिस्टम का काम आम लोगों और व्यवसायों की रक्षा करना था, वह अब अवैध खनन के व्यापार को संरक्षण देकर बढ़ाने में लगा हुआ है।
हेमंत सरकार के कार्यालय में हत्या, बलात्कार और किडनैपिंग के कुल पांच मामले रोज होते हैं, जो राज्य बनने के बाद कभी नहीं हुआ था। धनबाद झारखंड का क्राइम कैपिटल बनता जा रहा है। 15 नवंबर को झारखंड आ रहे हैं पीएम मोदी, बिरसा मुंडा जयंती पर जाएंगे उलाहातू। आप सबको बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को झारखंड दौरे पर आएंगे। वे भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर उलाहातू में उनकी प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। इसके बाद वे खूंटी में जनसभा को भी संबोधित करेंगे। भाजपा के राज्यसभा सदस्य आदित्य साव ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री के प्रस्तावित दौरे की आधिकारिक जानकारी दी। प्रधानमंत्री के दौरे को लेकर शुक्रवार को खूंटी में भाजपा के जिलाधीक्षकों की महत्वपूर्ण बैठक हुई, जिसमें प्रधानमंत्री के कार्यक्रम की तैयारी और सभा को सफल बनाने को लेकर चर्चा हुई। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा कब होगी ओबीसी आरक्षण को लेकर बनी कमीशन में नियुक्ति। आप सबको बता दूं कि हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से नाराजगी जताते हुए पूछा है कि ओबीसी को रिजर्वेशन दिए जाने को लेकर गठित डेडिकेटेड कमीशन की नियुक्ति कब तक होगी। हाईकोर्ट में जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय की कोर्ट में नगर निकायों का चुनाव जल्द कराने को लेकर रिट याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने यह सवाल किया। इस मामले में अब शपथ पत्र दायर कर जवाब देने का आदेश दिया गया है। अगर समय रहते इसका जवाब नहीं दिया जाता है तो कार्मिक सचिव को कोर्ट में सशरीर उपस्थित होने का आदेश दिया गया है। इस मामले में अब अगली सुनवाई जो है 8 नवंबर को होनी है। झारखंड कैबिनेट की बैठक में हेमंत सरकार ने राजकर्मियों को दिया सौगात, चार फीसदी बढ़ाए डीए, कई प्रस्तावों पर लगी मुहर। सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को झारखंड कैबिनेट की बैठक हुई। झारखंड मंत्रालय में हुई बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लगी। राज्य कर्मियों का महंगाई भत्ता बयालीस से बढ़ाकर छियालीस फीसदी किया गया, यानी कि चार फीसदी डीए बढ़ा दिए गए हैं। ये एक जुलाई 2023 के प्रभाव से लागू होगा। दीपावली से पहले राज्य सरकार की ओर से राजकर्मियों को यह तोहफा दिया गया है। मुख्यमंत्री उज्जवल झारखंड योजना के तहत चौदह करोड़ से अधिक की स्वीकृति भी दी गई है। सीएम हेमंत सोरेन ने चाइल्ड आर्टिस्ट एग्जीबिशन का किया उद्घाटन, इस थीम पर बनाई गई पेंटिंग को सराहा। आप सबको बता दूं कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को रांची के ऑर्ले हाउस में 3 से 5 नवंबर तक आयोजित चाइल्ड आर्टिस्ट एग्जीबिशन का विधिवत उद्घाटन किया। इस मौके पर सीएम ने राज्य के 24 जिलों के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय सहित विभिन्न स्कूलों के बच्चे बच्चियों द्वारा अर्निंग फॉर लर्निंग थीम पर बनाई गई पेंटिंग सहित अन्य कलाकृतियों का अवलोकन किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बच्चों द्वारा कैनवास पर उतारी गई पेंटिंग से काफी प्रभावित हुए। मुख्यमंत्री ने बाल कलाकारों द्वारा बनाई गई कलाकृति को सराहा। इस दौरान अपने बीच सीएम हेमंत सोरेन को पाकर बच्चे बच्चियां भी काफी उत्साहित नजर आए।
यहाँ तो नौकरी देना भी एक चुनौती, जानिए सीएम हेमंत सोरेन ने क्यों कह दी इतनी बड़ी बात। आप सबको बता दूं कि सरकारी विभागों में रिक्तियों को भरने के लिए भर्ती अभियान वर्तमान परिस्थिति में एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि कुछ लोग या तो प्रक्रिया में त्रुटियां खोजने की कोशिश करते हैं या उनके खिलाफ अदालत का रुख करते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बृहस्पतिवार को यह बात कही। सोरेन राज्य सचिवालय में पशुपालन विभाग द्वारा नियुक्ति छियासठ पशु चिकित्सकों को भर्ती पत्र सौंपने के बाद बोल रहे थे। इसके साथ विभाग के तहत कार्यरत पशु चिकित्सकों की कुल संख्या सात सौ पचहत्तर की स्वीकृति संख्या के मुकाबले बढ़कर पाँच सौ इकसठ हो गई। नवनियुक्त चिकित्सकों को संबोधित करते हुए सोरेन ने कहा, आज के माहौल में भर्ती एक बड़ी चुनौती है। कुछ गिरोह इस तरह से सक्रिय हैं कि वे परीक्षा प्रक्रिया में त्रुटियां निकालकर या अदालत में जाकर सरकार को बदनाम करने की कोशिश करते रहते हैं। झारखंड में अब बालू की किल्लत होगी दूर, इस जिले में आठ बालू घाटों की नीलामी प्रक्रिया हुई शुरू। आप सबको बता दूं कि सरायकेला खरसावां जिले में अब बालू की किल्लत दूर हो जाएगी। अब बालू घाटों की नीलामी की जाएगी और बालू का उठाव वैध तरीके से हो पाएगा। बालू उठाव करने पर चालान भी मिलेगा। इसके लिए विभाग द्वारा पहल शुरू कर दी गई है। पहले चरण में सरायकेला खरसावां जिले के आठ बालू घाटों की ई नीलामी की जा रही है। इस संबंध में जिला खनन पदाधिकारी सन्नी कुमार ने बताया कि बालू घाटों की नीलामी को लेकर खान एवं भूतत्व विभाग रांची के निर्देश पर नीलामी शुरू की गई है। इसमें 9 नवंबर तक बालूघाट के लिए संवेदक निविदा में भाग ले सकेंगे। आप सबको बता दूं कि 10 नवंबर को जिला समाहरणालय में निविदा खोला जाएगा और अधिक रेट डालने वाले को आवंटित किया जाएगा। आवंटन के बाद प्रदूषण क्लियरेंस की प्रक्रिया पूरी कर बालू का उठाव कर सकेंगे। छत्तीसगढ़ के महासमुंद में नहीं उतर पाया बाबूलाल का विमान, मरांडी ने सीएम बघेल पर बोला हमला। आप सबको बता दूं कि छत्तीसगढ़ के महासमुंद में शुक्रवार को भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी का विमान उतर नहीं पाया। उल्लेखनीय है कि वे पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार के सिलसिले में 7 नवंबर तक छत्तीसगढ़ के दौरे पर है। आप सबको बता दूं कि गुरुवार को उन्होंने कुनकुरी विधानसभा क्षेत्र में दो स्थानों पर जनसभा कर भाजपा प्रत्याशी विष्णुदेव साय को जिताने की अपील भी की। मरांडी को शुक्रवार को महासमुंद जिला के बसना विधानसभा क्षेत्र के प्रत्याशी संपत अग्रवाल के पक्ष में पिथौरा और बिदनपागड़ में जनसभा को संबोधित करना था। मरांडी के प्लेन को निर्धारित स्थल पर उतरने की स्वीकृति प्रदान नहीं की गई। उन्होंने कहा कि अपनी हार को देखते हुए भूपेश बघेल सरकार भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में चल रहे प्रचार अभियान को असफल करने की हर संभव कोशिश कर रही है। जनता इसका जवाब ईवीएम के माध्यम से देगी। रांची समेत देश के कई हिस्सों में डोली धरती, घर से बाहर निकले लोग। आप सबको बता दूं कि नेपाल, चीन और भारत के कई हिस्सों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। रांची में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। कई लोग अपने घर से बाहर निकल गए। इसका केंद्र नेपाल में बताया गया है। वहीं इसकी तीव्रता पाँच दशमलव नौ होने का अनुमान है। भूकंप भारत के दिल्ली, एनसीआर, बिहार, उत्तर प्रदेश में भी आया। उत्तर भारत में धरती डोलने पर लोग घरों से बाहर आ गए।
एकलव्य विद्यालय के मामले में हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंची सरकार। आप सबको बता दूं कि झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद और जस्टिस नवनीत कुमार की खंडपीठ में चान्हो में बनने वाले एकलव्य मध्य विद्यालय के निर्माण को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से अपर महाअधिवक्ता आशुतोष आनंद ने अदालत को बताया कि हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दाखिल की है, मामले में समय प्रदान किया जाए। इस पर अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि इस मामले में जल्द स्थगन आदेश लाएं, नहीं तो अगली सुनवाई के दौरान अदालत आदेश पारित करेगी। अब जो है इस मामले में तीन सप्ताह बाद सुनवाई होगी। हादसे की शिकार हो गई बर्धमान जा रही यात्री बस, आधा दर्जन लोग हुआ जख्मी। दुमका के पाकुड़िया से बर्धमान जा रही यात्री बस शुक्रवार को दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना दुमका जिले के शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के हरिपुर गांव के पास घटी। दुर्घटना में करीब आधा दर्जन से ज्यादा यात्री घायल हो गया। आप सबको बता दो कि पाकुड़ जिले के पाकुड़िया थाना क्षेत्र के आलूदाहा गांव से एक ओझा के अनुष्ठान में भाग लेकर लोग बस से लौट रहे थे। सभी अपना घर बर्धमान जा रहे थे। देखते ही देखते सड़क पर पलट गया केमिकल से भरा टैंकर। आप सबको बता दूं कि दुमका जिले के हंसडिया दुमका स्टेट हाईवे पर हंसडिया थाना क्षेत्र के रामगढ़ मोड़ के समीप शुक्रवार को केमिकल से भरा एक टैंकर पलट गया। टैंकर पलटने से भारी मात्रा में केमिकल हाईवे पर बहने लगा। केमिकल को खाद्य पदार्थ समझकर स्थानीय लोगों में उसे लूटने की होड़ मच गई। जानकारी के अनुसार दुर्घटनाग्रस्त टैंकर तेज रफ्तार में दुमका की ओर से हंसडीहा की ओर जा रही थी। वहीं बढ़ेत गांव के समीप विपरीत दिशा से आ रही बोलेरो में जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर मारने के बाद चालक टैंकर को लेकर फरार हो गया। इसी क्रम में रामगढ़ मोड़ के समीप टैंकर अनियंत्रित होकर पलट गई। दुर्घटना के बाद चालक मौके से फरार हो गया और टैंकर से भारी मात्रा में केमिकल ऑयल जमीन पर गिरने लगा। जैसे ही आसपास के लोगों ने ऑयल नुमा केमिकल बहता हुआ देखा तो वे घरों से बर्तन लेकर आए और केमिकल को भरकर घर ले जाने लगे। वहीं टैंकर पलटने की सूचना स्थानीय लोगों ने हंसडीहा थाना प्रभारी जितेंद्र साहू को दी। सूचना मिलने के तुरंत बाद अवर निरीक्षक रामवियन दुबे, सहायक अवर निरीक्षक बी एन सिंह पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और बचे हुए केमिकल को जब्त किया। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।